Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे working of solar water heater के बारे में कि आखिर में solar water heater कैसे काम करता है, ठीक है। लेकिन इससे पहले आपको समझना होगा कि आखिर में solar water heater होता क्या है, ठीक है। देख सकते हैं मैंने आप एक्सप्लेन करके बताइए, लिखी हुई क्या है कि solar water heater एक ऐसा उपकरण है जो सूर्य से ऊर्जा का उपयोग करके पानी को गर्म करने में मदद करता है। यह ऊर्जा पूरी तरह से निःशुल्क है। सौर ऊर्जा का उपयोग पानी को गर्म करने के लिए किया जाता है। मतलब कहने का मतलब है कि solar water heater एक तरह का ऐसा उपकरण होता है जो सूर्य की रोशनी के सहयोग से पानी को गर्म कर देता है, ठीक है। इसका उपयोग हम लोग पानी को गर्म करने के लिए करते हैं। जो ये पानी को जो गर्म करता है कम से कम साठ डिग्री से लेकर अस्सी डिग्री तक इसे गर्म कर देता है, ठीक है। ये पूरी तरह से निःशुल्क होता है, मतलब आप इसे एक बार इंस्टॉल कर लीजिएगा अपने छत के ऊपर तो आप इसे बार बार उपयोग कर सकते हैं, वो भी इसका कोई भी इलेक्ट्रिसिटी बिल नहीं आती है। ये एक निःशुल्क ऊर्जा होती है जो सूर्य की रोशनी के सहयोग से पानी को गर्म करता है, ठीक है। इसका उपयोग सर्दी के मौसम में किया जाता है जहाँ पे आप पानी को आसानी से गर्म कर सकते हैं और इसका पानी को आप पीने के लिए, नहाने के लिए, कपड़ा धोने के लिए, अदर रिक्वायरमेंट के हिसाब से उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब समझते हैं इसका कंस्ट्रक्शन के बारे में कि आखिर में solar water heater कैसे बना होता है, ठीक है। इसके बाद इसका इंस्टॉलेशन समझेंगे, ठीक है। देखिए सबसे पहले क्या है, ये जो नज़र आ रही है आपके सामने, इसको एक तरह का solar water heater बोलेंगे, ठीक है। अब क्या होती है, सबसे ऊपर वाली एक तरह के यहाँ पर टैंक लगी होती है जिसको एक तरह का स्टोरेज टैंक बोलते हैं, ठीक है। मतलब इसके अंदर हम पानी को फिल कर सकते हैं सौ लीटर तक, ठीक है। अब क्या होती है, जस्ट इसके नीचे हम उपयोग करते हैं एक तरह का बोरोसिलिकेट ग्लास ट्यूब का उपयोग करते हैं। कम से कम ये पैरेलल लगी होती है, बहुत सारे ग्लास ट्यूब कम से कम पंद्रह लगी होती है, ठीक है। इसके ज़्यादा भी लगी होती हैं बड़े वाली साइज का, ठीक है। अब क्या होती है, ये जो ग्लास ट्यूब होती है इसके ऊपर एक तरह का ब्लैक एब्जॉर्बर कोटिंग की जाती है, मतलब ये सूर्य की रोशनी को अपने अंदर एब्जॉर्ब करने के लिए, और ये पूरी तरह से होलो होती है जो पानी इसके अंदर फिल हो जाती है। जब ये ब्लैक एब्जॉर्ब जो यहाँ कोटिंग की जाती है तो पानी को क्या काम करती है, मतलब सूर्य की रोशनी को एब्जॉर्ब कर लेती है और पानी को गर्म करने का काम करती है, ठीक है। अब क्या होती है, जस्ट इसके नीचे हम यूज करते हैं एक तरह का एबीएस ट्यूब होल्डर, मतलब ये बोरोसिलिकेट जो ग्लास ट्यूब होती है, ठीक है, एक तरह ग्लास का होती है तो टूटने का चांसेस होती है, तो इसको एक तरह का होल्डर का उपयोग किया जाता है जो बढ़िया तरीका से इसे पकड़ कर रखती है और इसे सेफ रखती है और डैमेज होने से इसे बचाती है, ठीक है। और यहाँ पे एक तरह का इंसुलेटेड होती है। अब क्या होती है, ये जो हमारा स्टोरेज जो टैंक होती है, ठीक, इसमें दो पोर्ट होते हैं। पहला होती है इनलेट पोर्ट जो इसके अंदर पानी इसके अंदर डाला जाता है, ठीक है। एक होती है एक तरह का आउटलेट पोर्ट जहाँ पे गर्म पानी निकलती है, ठीक है। इनलेट सहयोग से हम यहाँ पे कोई भी ठंडा पानी इसके अंदर डालते हैं, फिल कर देते हैं, ठीक है। और पाँच छः घंटा छोड़ने के बाद ये पानी गर्म कर देती है तो हम लोग और आउटलेट जो पाइप है इसके सहयोग से बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। ये जो स्टोरेज जो टैंक होती है बहुत ही मोटी परत से बनाई जाती है, ठीक है। और इसके ऊपर एक तरह का इंसुलेटेड कोटिंग की जाती है जो यहाँ पर बढ़िया तरीका से होती है इसके ऊपर, ठीक है।
अब समझते हैं इसका इंस्टॉलेशन के बारे में। देखिए सबसे पहले क्या है, इसको इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले हम छत का उपयोग करते हैं, ठीक है। जैसे कि ये छत है, छत के ऊपर सबसे पहले क्या काम करेंगे, यहाँ पर टंकी लगाएंगे। देख सकते हैं ये टंकी का स्टैंड है, ठीक है, टंकी का स्टैंड, इसके ऊपर हम यूज करते हैं क्या, एक तरह का एक तरह का वाटर टैंक का उपयोग करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हम पंप का उपयोग करते हैं, जैसे ये पंप है हमारा, ठीक है, यहाँ सक्शन पाइप है, ये हमारा डिलीवरी पाइप है, ठीक है। जैसे ये टंकी में आप पंप का कनेक्शन कर दीजिएगा, ठीक है। अब क्या है कि solar water heater में हम कनेक्शन करते हैं। अब क्या होती है, ये टैंक से एक पाइप निकलती है, ये पाइप हमारा जाके स्टोरेज टैंक में जो हमारा सोलर वाटर जो हीटर है इसमें जाके कनेक्ट हो जाती है, ठीक है। इसको हम जो कनेक्ट करते हैं हमारा एक तरह का कोल्ड वाटर इनलेट पाइप में इसे कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। हम देख सकते हैं किस तरह से कनेक्ट कर दी। अब क्या होती है, ऊपर वाली जो पाइप एक यहाँ पे खुली पाइप छोड़ते हैं जिसे एक तरह का एयर पाइप बोलेंगे, जहाँ पे एयर निकलने के लिए और एयर जाने के लिए यहाँ पे उपयोग किया जाता है, ठीक है। अब क्या होती है, यहाँ हम उपयोग करते हैं एक तरह का वाल्व का, ठीक है। जब हमें पूरी तरह से फिल हो जाती है वो स्टोरेज टैंक, तो ये वाल्व को यहाँ पे क्या काम करते हैं, बंद कर देते हैं, ठीक है। और उसके अंदर जब फिल करनी होती है हमारे जब कोल्ड वाटर को हमारा स्टोरेज टैंक के अंदर, तो हम यहाँ पे ये वाल्व को खोल देते हैं, ठीक है। इसे मैनुअली अप डाउन करनी पड़ती है, ठीक है। अब क्या होती है, यहाँ पे उपयोग करते हैं तो हॉट वाटर आउटलेट पाइप का उपयोग किया जाता है। देख सकते हैं किस तरह से ऊपर में एक तरह का एयर पाइप होती है जहाँ पे एयर निकलने का काम करती है, ठीक है। अब उपयोग करते हैं क्या, एक तरह का हम यहाँ टैप का मतलब नल का होता है, ठीक है। ये हमारा नल हो जाती है, ठीक है, होती है जहाँ से हॉट वाटर को निकाली जाती है, ठीक है। तो इस तरह से इसकी पूरी कंस्ट्रक्शन हो जाती है, ठीक है। अब समझते हैं इसका वर्किंग के बारे में कि आखिर में solar water heater कैसे वर्क करता है, आखिर में किस तरह से पानी को गर्म कर देता है सूर्य की रोशनी के सहयोग से, ठीक है। देखिए सबसे पहले क्या होती है, जैसे कि ये पंप है, ठीक है, जैसे हम पंप को चालू करते हैं तो सक्शन पाइप से कहीं भी मान लीजिए कि कहीं से पानी आपको ला रहे हैं, जैसे मान लीजिए कोई भी यहाँ पे आप कोई भी कुआँ से पानी ला रहे हैं, ठीक है, इसमें पानी है जैसे आप लाएँ, अब ये पंप क्या काम करेगी, आपको टंकी के अंदर पानी को फिल कर देगी हमारा डिलीवरी पाइप के सहयोग से, ठीक है। देख सकते हैं किस तरह से यहाँ वाटर टैंक पूरी तरह से फिल हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे फिल होने के बाद अब क्या होती है कि जैसे ही यहाँ पे पानी धीरे धीरे क्या होगी कि हमारा जो कोल्ड वाटर जो इनलेट जो पाइप है, ठीक है, तो यहाँ के सहयोग से हमारा पानी नीचे की ओर जाएगी हमारा स्टोरेज टैंक की ओर, ठीक है। जैसे ही वाल्व को यहाँ पे खोलेंगे, जैसे ही वाल्व को खोलिएगा तो ये जो स्टोरेज टैंक है इसके अंदर पूरी तरह से पानी फिल हो जाएगी, ठीक है, इसके अंदर पूरा पानी फिल हो जाएगी। और ये जो हमारा जो नीचे में जो यूज किए हैं बोरोसिलिकेट जो ग्लास ट्यूब, इसके अंदर भी पानी हमारा जो कोल्ड वाटर है इसके अंदर भी पूरी तरह से फिल हो जाएगी, ठीक है। देख सकते हैं किस तरह से फिल हो गई। अब क्या होगी कि इसको जैसे कि यहाँ पे जैसे ही पूरी तरह से फिल हो जाती है और हमारा स्टोरेज टैंक यहाँ से पूरी तरह से यहाँ पे भर जाती है, तो अब क्या काम करें, वाल्व को बंद कर देंगे। जैसे ही वाल्व को बंद कर देंगे, अब क्या काम करेंगे, इसको छोड़ देंगे कम से कम पाँच से आठ घंटे के लिए, ठीक है। पाँच से आठ घंटे से ही छोड़ते हैं तो अब क्या है कि पाँच से आठ घंटे के दौरान क्या होती है, देख सकते हैं ये हमारा क्या सन है, ठीक है। इसके ऊपर क्या होगा, कंटिन्यू सन रे गिरेगी, देख सकते हैं किस तरह से सन रे गिर रही है, ठीक है, कम से कम पाँच से आठ घंटे तक कंटिन्यू गिरेगी, ठीक है। तो उसके दौरान क्या होगी, इसमें जो उपयोग किया गया है बोरोसिलिकेट ग्लास ट्यूब और इसके ऊपर जो ब्लैक ऑब्जर्वर कोटिंग जो की गई है, तो ये क्या काम करेगी, सन रे को यहाँ पे अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगी, ठीक है। एब्जॉर्ब करने के बाद ये जो नजर आ रही है आपके सामने, जो यहाँ पे जो कोल्ड वाटर थी उसको धीरे धीरे क्या काम करेगी, उसे एक तरह का इवेपोरेट करेगी, मीन्स उसे भाप के फॉर्म करेगी, मीन्स एक तरह का गर्म करने लगेगी, ठीक है।
धीरे धीरे गर्म जब होगी तो क्या होगी कि हमारा जैसे सकते हैं जो कोल्ड वाटर होती है तो उसकी डेंसिटी क्या होती है, एक तरह का ज़्यादा होती है, जिसके कारण ये नीचे की ओर रहती है। हमारा जो ग्लास ट्यूब है इसके अंदर नीचे की ओर रहेगी, स्टोरेज टैंक में भी फिल रहेगी। और जैसे ही यहाँ पर कंटिन्यू इसके ऊपर गिरेगी हमारा सनरे, तो यहाँ पे क्या काम करेगी, जो यहाँ पे उपयोग किया गया है इसके ऊपर जो ब्लैक रंग की जो यहाँ पे कोटिंग, तो यहाँ पे इससे धीरे धीरे ऑब्जर्व कर लेगी सन रे को और धीरे धीरे गर्म हो, होने लगेगी। और गर्म होने के बाद इसके अंदर जो पानी है उसको एक तरह का लाइट कर देगी। मतलब कहने का मतलब है कि इसकी जो डेंसिटी है यहाँ पे गर्म होने के बाद क्या होगी कि कम हो जाएगी। जैसे ही गर्म होगी तो क्या होगी कि लाइट वेट हो जाएगी। लाइट वेट होने का मतलब है कि धीरे धीरे क्या होगी, इवापोरेट हो जाएगी, मतलब एक तरह का भाप के फॉर्म में आ जाएगी, ठीक है। भाप के फॉर्म में होने के बाद ये जो यूज किया गया है बोरोसिलिकेट जो ग्लास ट्यूब जो एक तरह का पंद्रह को जो उपयोग किया गया है, सारे में धीरे धीरे क्या होगी कि एक तरह भाप के फॉर्म में होने के बाद धीरे धीरे ऊपर की ओर हमारा पानी जाएगी और स्टोरेज टैंक में जमा हो जाएगी, ठीक है। और स्टोरेज टैंक में पहले से जो कोल्ड वाटर है वो वापस हमारा ग्लास ट्यूब में आ जाएगी, ग्लास ट्यूब में आएगी, उसको भी यहाँ पे क्या करेगी कि गर्म कर देगी और उसको वापस स्टोरेज टैंक में भेज देगी, ठीक है। ये एक तरह का साइकिल के फॉर्म में कंटिन्यू ऐसा होते रहेगी, ठंडा पानी नीचे आएगी और गर्म पानी ऊपर जाएगी। फिर से एक समय ऐसा आएगा कि कम से कम पूरी तरीके से स्टोरेज टैंक में गर्म पानी ही जमा हो जाएगी, ठीक है। मतलब आठ घंटे में पूरी तरीके से यहाँ पे सत्तर डिग्री से लेकर अस्सी डिग्री तक पूरी तरीके से पानी गर्म हो जाएगी, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए अब सुबह में इसको पूरी तरीके से फिल कर दिए solar water heater को, मतलब इसके अंदर ठंडा पानी को फिल कर दिए, तो आठ घंटे के बाद क्या होगी, पानी गर्म हो जाएगी और कल सुबह आप इसका उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। ये जो नज़र आ रही है हमारा हॉट वाटर आउटलेट के सहयोग से आप इसके सहयोग से पानी को निकाल सकते हैं, ठीक है। आप इसका कनेक्शन कहीं भी रख सकते हैं। जैसे कि ये टैप है, जिसमें आप इसको अंदर खोलिएगा तो आपको गर्म पानी निकलेगी, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे solar water heater का उपयोग किया जाता है। इसके छत के ऊपर इंस्टॉल कर दी जाती है, सूर्य की रोशनी इसके ऊपर पड़ती है और इसके अंदर पूरा तरीके से पानी जब फिल कर दीजिए, ऐसा होगा कि धीरे धीरे आठ घंटे के बाद पूरी तरीके से पानी गर्म हो जाएगी, ठीक है। और दूसरे दिन आप इसका उपयोग कर सकते हैं नहाने के लिए, यहाँ पे कपड़ा धोने के लिए, अदर रिक्वायरमेंट के लिए, ठीक है। तो इस तरह से solar water heater का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो मुझे आशा है कि इसके बारे में बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा। तो वीडियो देखने के लिए thank you.